गुड मॉर्निंग डल होजी नजारा बेहत खुबसूरत है यहां आओगे तो ही जान पाओगे मॉर्निंग वाक का समय है तो हम चलते चलते निकल गए है पंच पुला की ओर रोड की दाई और किसी लोकल आर्टेस्ट द्वारा चटान ओपर ड्रॉ किये गए बेहत खुबसूरत पेंटिंग है और बाई तरफ देखें तो नजर वापस ना आए ऐसे संदर वेली है हमने रास्ता पसंद किया है गर्म सडक वाला आप भी हैरान रह जाओगे कि इस बेहत खुबसूरत सडक को गर्म सडक क्यों कहते है मुझे ये जानने को मिला कि इस सडक पर दूप सबसे अधिक आती है इसलिए इस सडक का नाम गर्म सडक पड़ा है यह पंच कुला नहीं पंच पुला है P.U.L.A है मैं भी मुश्किल में पड़ा था इसलिए बता रहा हूँ गांधी चौक से सिर्फ 3 किलोमेटर का रास्ता होने की वज़े से टूरिस्ट के आइटनारी में पंच पुला होता ही है यहां का वाटरफॉल बहुत ही सुंदर है जो यहां का प्रमुक आकरशन भी है आज से 173 साल पहले भारत का गवर्नर बन के डेल हाउसी भारत आया था तब वो 36 साल का था और उसका कार्यकाल 1848 से 1856 तक रहा चमबाजीले के इस हिल स्टेशन को उसने समर रीट्रीट के रूप में स्थापित किया था इसलिए उसी के नाम से इस हिल स्टेशन को आज हम डेल हाउसी से पहचानते हैं डेल हाउसी ने पंजाब जासी अवज जैसे काई सारी रियासतों का विलाई कर दिया और अंग्रेश साशन में मिला दिया बेशक यह इसका बुरा काम था लेकिन उसी ने कहीं अच्छे काम भी किये जैसे तार टपाल रेलवे की शुरुवात की कोलकत्ता मुंबई और मदरास में विश्व विध्यालयो की स्थापना की मैकोले की पॉलिसी को सीरे से नकारते हुए उसने एजुकेशन की नई पॉलिसी को परमिशन दी इसलिए डेल हाउजी को आधुनिक भारत का प्रणेता भी कहा गया है खेर यह तो थी गवर्नर जनरल की बात लेकिन हम तो निकले है सिटी टूर के लिए और अभी-अभी हम पहुचे है डेल हाउजी पब्लिक स्कूल में यहां आर्मी ने एक अच्छी प्रदर्शनी लगाई है जो हम सब के लिए प्रेणा दायक है जो हम प्रदर्शनी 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 लगाई है अरे भाई तेरे मुझसे दुश्मन ही गया है देखा अपने टूर में कभी-कभी ऐसा भी होता है और ऐसे हालाद प्रेतर यही है कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जजबात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले और अपनी जिन्दगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश करें अब हम आ गए है सुभाश चौक अरे देखो तो सही कितना सुन्दर व्यू है पास में ही सैंट फ्रांसेस चर्च है जो बहुत ही पुराना लग रहा है यह अच्छी लोकेशन पर है इसलिए बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ पर प्रेयर या विजिट के लिए आते हैं कि अच्छी लोकेशन पर बहुत है शाम धलने को है हमारा प्लान गांधी चौक जाने का है बीच में ही संसेट पॉइंट आता है और यहाँ से अस्थ होते हुए सूरज को देखकर हमारा मन आनन से भड़ गया यह है प्रसिद गंधी चौक डेल हाउजी के ज्यादा तर प्लेस पर जाने का रास्ता आपको यहीं से मिल जाएगा यहाँ भी एक चर्च है जिसकी स्थापना सन 1863 में हुई है यानि डेल हाउजी का यह सबसे पुराना चर्च है इसका नाम सैंट जॉन जर्च है इस चर्च की विजिट करके हमें बहुत अच्छा लगा और यह इंडो तिबेटियन मार्केट है अंदर बहुत सारी छोटी छोटी दुकाने है यहाँ चीजे अच्छी और सस्ती मिलती है इस मार्केट के बिलकुल आपोजेट मॉल रोड है डेल हाउजी की प्रसिज चीजे खास करके गर्म कपड़े यहीं से लोग लेते है हमें गांधी चौकाना अच्छा लगा लेकिन अब समय है वापस जाने का तो हम चल दिये अपनी होटल की ओर तो यह थी हमारे हिमाचल यात्रा कल सुबह 9 बजे हम चेक आउट करके पठान कोट से दिल्ली और दिल्ली से एहमदाबाद यानि कि अपने गर पहुँच जाएंगे आई हूप मेरी ये वीडियो आप वो अच्छी लगी होगी और यदि आप पूरी सीरीज दिखना चाहते हूँ तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के जरीए प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी और एंड स्क्रीन में भी वही प्लेलिस्ट दी गई है तो मिलता है मेरी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलविदा